हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको टीएसएल के बारे में बताने जा रहा हूँ कि अगर आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग करते हैं एंड upstox के साथ ऑटोमेशन ट्रेडिंग करते हैं तो टीएसएल का यूज़ कैसे करेंगे। टीपीएसएल की वीडियो मैंने पहले ही बना के पब्लिश कर दी, एपीआई कैसे लेते हैं पहले ही पब्लिश कर दिया, तो इसकी पूरी एक प्लेलिस्ट है, हर चीज़ के बारे में बता रखा है उसमें upstox के बारे में, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आपको उससे रिलेटेड कुछ देखना हो तो आप देख लेना। अभी आते हैं, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप हमारे प्लेटफॉर्म को पहले से यूज़ कर रहे हो, ऑटोमेशन करना आता है आपको, ऑर्डर लगाने वगैरह सब आपको आते हैं, तो आप अभी टीएसएल का यूज़ कैसे करोगे। तो टीएसएल का जो यूज़ है हमने एक ही चीज़ में बना रखा है, जो जिसके अंदर आप S L, T, S L, T P और टीएसएल तीनों चीज़ों का यूज़ कर सकते हो। और इसको जो नाम दिया हमने दिया फेक मैनेजमेंट नाम। तो इसका मैंने टीपीएसएल तो पहले ही बना दिया, अब टीएसएल की वीडियो तो वो समझा देता हूँ कैसे वर्क करता है और एक लाइव डेमो दिखा दूंगा। तो आपको वेबसाइट पे आना है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको ये डैशबोर्ड का आइकन दिखेगा, आप इस पे जैसे ही क्लिक करोगे आप आ जाओगे इस पेज पे, ये आपका डैशबोर्ड है। यहाँ पर आपको जाना है फेक मैनेजमेंट के पेज पे, ये वाला फेक मैनेजमेंट का पेज। अच्छा, ये फेक मैनेजमेंट का पेज कैसे काम करता है मैं बता दूं। जब भी आप कोई पोजीशन लगाओगे तो हम पहले आपकी पोजीशन लगाएंगे, उसके बाद पोजीशन बुक को लेंगे और चेक करेंगे आपका ऑर्डर लग गया। अगर ऑर्डर लग गया होगा देन हम आपका टीएसएल या टीपीएसएल जो भी होता है वो लगा देंगे। अभी आपको लाइव डेमो दिखा दूंगा। अच्छा, अगर आप मेरे upstox के अकाउंट पे आओगे तो यहाँ पर जो अभी आप ऑर्डर देखोगे तो चार ऑर्डर दिखा रहा है, जीरो से चार ऑर्डर आपको इस साइड में दिख रहा है, क्लोज चार, एंड पोजीशन के अंदर जीरो पोजीशन दिखा रहा है, मतलब एक एसबीआई की पोजीशन तो है पर जीरो क्वांटिटी से। तो मॉर्निंग में एक वीडियो बनाई थी, उसका एक डेमो के लिए हमने ये पोजीशन लगाई थी, तो मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम जाएंगे डैशबोर्ड पे और हम बनाएंगे एक सेंटेक्स। सेंटेक्स बनाने के लिए हम जाएंगे सेंटेक्स पेज पे और यहाँ पर सर्च मारेंगे, यहाँ पर जाने के बाद हम सर्च मारेंगे we to, upstox V two पे जाएंगे और यहाँ पर एक सेंटेक्स बनाएंगे। हम टेस्टिंग के लिए एक रेगुलर सेंटेक्स बना ले रहे हैं, वो भी एसबीआई का ही बना लेते हैं। एनएससी सेलेक्ट कर देते हैं, क्वांटिटी वन कर देते हैं, बाय कर देते हैं, मार्केट कर देते हैं, सॉरी बाय कर देते हैं। बाय करने के बाद आपको जाना है विथ टीपी और एसएल। तो यहाँ पर आप जाओगे विथ टीपी और एसएल पे और यहाँ जाने के बाद ये तो है स्टॉप लॉस की वैल्यू, ये है टीपी की वैल्यू, इन दोनों को आपको फील करने की जरूरत नहीं है, आपकी मर्जी, आप करना चाहते हो आप कर सकते हो। अभी के लिए आप टीएसएल को फील करोगे तो मैं टी टीएसएल में अभी के लिए एक वैल्यू डाल देता हूँ और उसके बाद आपको इंट्राडे पे क्लिक करना है और upstox पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप जो भी फुल्ली एल्गो का ऑर्डर बना रहे हो, ऑटो स्ट्राइक का ऑर्डर बना रहे हो, तो आप विथ टीपीएसएल का जो ऑर्डर टाइप है ये ले सकते हो। तो इसमें अगर आप देखोगे F T S L, F T S L में वन वैल्यू है, मतलब एक रुपये का टीएसएल हम लेके चल रहे हैं। तो मैं अभी के लिए इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं TRADINGVIEW पे जाता हूँ और यहाँ पर आपका जो भी इंडिकेटर जिसके अंदर ये चीज़ें अलर्ट्स आएंगी उस पर आप चेक कर सकते हो। अभी के लिए मैं इंडिकेटर को हटा देता हूँ क्योंकि मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। और यहाँ पर मैं एक हॉरिजेंटल लाइन ले लेता हूँ, ये मैंने हॉरिजेंटल लाइन ले ली और इसमें एक टेस्ट नाम से अलर्ट्स बना देता हूँ, टीएसएल नाम से बना देता हूँ, टीएसएल।
एंड ये सेंटेक्स मैंने डाल दिया। अच्छा, मैंने एक चीज़ बताना भूल गया कि जब मैंने सेंटेक्स डाला तो इसके अंदर मेरा पहले से वेबहुक ऐड था। अगर आप नोटिफिकेशन में जाओगे तो मैंने पहले से वेबहुक ऐड कर रखा है। आपको डैशबोर्ड पे जाना है और आपका वेबहुक, ये रहा सीक्वेंस वेबहुक, आप जैसे इस पर क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा, उसके बाद ही आप इसके अंदर ऐड कर पाओगे जब भी आपके ऑर्डर दिखेंगे। तो ये मेरा पहले से ऐड था। अब आप देखो तो फेक मैनेजमेंट में मैं चलता हूँ और पेज को रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर कोई भी फेक मैनेजमेंट का ऑर्डर नहीं है। ये एक पेज है फेक मैनेजमेंट का, जो भी आपके रनिंग में ऑर्डर होते हैं वो डेटा हम यहाँ पर रखते हैं, जो भी आपका फेक मैनेजमेंट लगता है T P S L T S L उस सिंबल में, तो इसलिए पेज बना रखा है। फेक नाम इसका इसलिए रखा हुआ है क्योंकि ब्रोकर तो आपको दे नहीं रहा, हम ही दे रहे हैं, तो ये फेक है क्योंकि इस पर हम रिलायबल नहीं हो सकते, थोड़ा सा लेटेंसी उन्नीस बीस का फर्क है, इसलिए फेक है। और मेन चीज़ ये है कि जैसे सपोज मानो आपने कोई सौ रुपये की चीज़ ली और नब्बे रुपये पे स्टॉप लॉस लगाया, तो ये नहीं कि वो नब्बे रुपये पे एग्जिट हो जाएगा, क्योंकि वो ऑर्डर आपका पेंडिंग में नहीं है, मतलब आपने पहले से लगा नहीं रखा, वो हमारे डाटाबेस में सेव है। जब नब्बे रुपये प्राइस आएगा उसके बाद हम कंडीशन ट्रू करेंगे और फिर ब्रोकर को बोलेंगे वो ऑर्डर काट दो, तो इस बीच में कुछ मिली सेकेंड और कुछ सेकंड लगते हैं और ये एक्यूरेट नहीं होता कि भाई नब्बे पे ही कटेगा, हो सकता है वो थोड़ा सा ज़्यादा नीचे कट जाए, हो सकता है ऊपर कट जाए, क्योंकि इस बीच में टाइम जा रहा है, इसलिए हमने इसका नाम फेक मैनेजमेंट रखा हुआ है। तो इस बात को ख़त्म करते हुए हम चलते हैं इधर और मैं आपके सामने एक ऑर्डर लगाने वाला हूँ एस बी आई का ही, और ये मैंने एस बी आई का ऑर्डर इस लाइन पे टच, हॉरिजॉन्टल लाइन टच करी और जैसे ये ऑर्डर आएगा तो इधर ये अलर्ट्स आया और यहाँ आप देखोगे ये ऑर्डर लग गया एक क्वांटिटी से। अब मैं फेक मैनेजमेंट के पेज पे जाके पेज को रिफ्रेश करूंगा तो ये डेटा आ गया। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो दिखाने वाली मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं आपको upstox पे इसका प्राइस दिखा देता हूँ। एस बी आई ये रहा और यहाँ पर आप प्राइस देखो five nine four point eight zero इसका प्राइस है, मतलब पाँच सौ चौरानवे रुपये अस्सी पैसे इसका प्राइस चल रहा है। एंड फेक मैनेजमेंट पे जाएंगे तो ये कह रहा है कि पाँच सौ चौरानवे रुपये अस्सी रुपये अस्सी पैसे इसका प्राइस चल रहा था, और मतलब ये अस्सी पैसे प्राइस क्यों चल रहा था ये थोड़ा सा मेरे को समझ नहीं आया। टी एस एल रुको रुको पाँच सौ चौरानवे था या पाँच सौ पचानवे था, पहले ये देख लें हम, पाँच सौ चौरानवे था। तो हाँ चलो मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ आपको। <clears throat> ये है एल टी पी। ये एल टी पी वो है जब भी आपका ऑर्डर लगता है ना, ऑर्डर लगने के बाद हम पोजीशन बुक लेते हैं और पोजीशन बुक के साथ हम एल टी पी लेते हैं। उस टाइम पे जो एल टी पी होता है वो हम एल टी पी यहाँ ऐड कर देते हैं कि भाई ये एल टी पी हम मान लेते हैं आपका बाइंग प्राइस है। जो आपका बाइंग एक्चुअल प्राइस होता है वो एक्चुअल प्राइस हम नहीं लेते। इसके अंदर आपने एफ टी एस एल मतलब फेक टी एस एल आपने एक पॉइंट का डाला था। अगर इस प्राइस में से हम एक पॉइंट को हटा दें तो जो आपका टी एस एल सेट हुआ है वो सेट हुआ है फाइव नाइन फोर। आप देखोगे इसमें से एक रुपये हटाओगे तो कुछ इतने पे आपका सेट हुआ है। अब जैसे जैसे इसका प्राइस बढ़ेगा, एज एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले मैं इसे बाहर निकालता हूँ एंड इसे साइड में कर देता हूँ इस तरीके से, और इसे साइड में कर देता हूँ इस तरीके से।
एक मिनट का टाइम दीजिए मुझे। हाँ, तो देखिए जैसे जैसे आपका ये प्राइस बढ़ेगा, मैं इधर आ जाता हूँ, जैसे जैसे इसका प्राइस बढ़ेगा तो ये ओ तेरी, यहाँ पर क्या हुआ कि इनने ना टीएसएल को एग्जिट कर दिया। आप अब यहाँ पर देखोगे पोजीशन जीरो हो गई और ये एग्जिट हो गया होगा। पेज रिफ्रेश करने पे दिखता है क्योंकि प्राइस जो हमारा जो टीएसएल था वो हिट हो गया, जो हमारा टीएसएल था वो यहाँ पर इससे ऊपर बढ़ा नहीं। अब मैं दोबारा से एक ऑर्डर डाल के आपको दिखा रहा हूँ, ये दिखाने में बड़ी दिक्कत होती है तो इसी वजह से मैं अब दोबारा से एक ऑर्डर डालता हूँ। एक रुपये का टीएसएल है, दोबारा से ऑर्डर डाला, इधर अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया। सबसे पहले फेक मैनेजमेंट में जाके देखेंगे टीएसएल क्या सेट हुआ है। तो यहाँ रनिंग पे आप देख सकते हो जो पहली थी वो एग्जिट हो गई, अभी रनिंग में ही है। तो अभी जो हमारा प्राइस जो इन्हें चेक वो करा है, वो करा है कि भाई इसने इस प्राइस पे लिया है, ठीक है जी। इस बात को आपको ध्यान रखना कि जो हम प्राइस ले रहे हैं वो पोजीशन बुक निकालने के बाद ले रहे हैं, पहले ऑर्डर लगाते हैं फिर कंफर्म करते हैं कि ऑर्डर लग गया, उसके बाद हम प्राइस लेते हैं कि आपका प्राइस क्या है। तो इसमें इनने ये प्राइस लिया है और कि भाई ये प्राइस पे, और इसके हिसाब से इनने एक पॉइंट का टीएसएल लगा दिया, जो आपकी डाटा सेट हुआ ये हुआ। अब जैसे जैसे इसका प्राइस बढ़ेगा, अभी मेरे ख्याल से ये भी एग्जिट हो गया, ये देखो जीरो हो गया, फिर से ये एग्जिट हो गया। अगर आप मेरी स्क्रीन को देखोगे तो आप देखना पहले वन था और यहाँ एक हो गया। अगर मैं इस पेज को भी रिफ्रेश करूंगा तो ये देखिए ये एग्जिट हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे को दोबारा से ऑर्डर लगाना पड़ेगा और ये कुछ ज़्यादा जल्दी हो रहा है, तो इसलिए मैं टीएसएल की जो वैल्यू है वो दो कर देता हूँ, जिससे कि थोड़ा सा लेट हो। मैंने दो कर दिया, सेव कर दिया और एक बार और ऑर्डर लगा रहा हूँ आपके सामने और ये ऑर्डर लग गया। क्वांटिटी, अच्छा क्वांटिटी दो हो गई, टीएसएल तो दो नहीं हुआ तो क्वांटिटी दो हो गई बाय डिफॉल्ट। रुक जाइए अभी चेक करते हैं। तो फिर से हमने टीएसएल एक ही लगाया, क्वांटिटी हमने दो कर दी थी। अभी फटाफट फटाफट बता देता हूँ। तो जो इनने प्राइस लिया वो ये लिया, इससे एक पॉइंट कम करके एक पॉइंट का टीएसएल था, तो हमारी वैल्यू ये सेट कर रखी है। अभी आप यहाँ देखते रहिए दो है। तो टीएसएल क्या होता है, जैसे जैसे प्राइस मूव करेगा वैसे वैसे ये अपने आप को मूव करेगा, क्योंकि लॉन्ग साइड में अगर इसका प्राइस बानवे होता, तिरानवे होता तो ये भी एक एक पॉइंट अप होता जाता, ठीक है जी। पर ये आप जैसे एज एग्जांपल अभी जो प्राइस सेट है हमारा किस पे सेट है आप यहाँ देख सकते हो। इस पेज को मैं रिफ्रेश करता हूँ और प्राइस, अच्छा प्राइस इस पे सेट है और ये प्राइस जैसे जैसे बढ़ेगा, अभी प्राइस इत्तेफाक की बात है बढ़ नहीं रहा, कम हो रहा है, तो हमारा टीएसएल हिट हो रहा है, हमारी पोजीशन कट रही है। देखो दोबारा दो हो गया, पोजीशन कट गई, तो ये फिर से ये पोजीशन कट गई। तो इसमें तो मैं आपको नहीं दिखा पाया टीएसएल कैसे काम करता है, पर इसमें ये दिखा दिया मैंने टीएसएल कैसे एग्जिट हो रहा है। अब मैं आपको बता देता हूँ अपनी साइड से कि टीएसएल कैसे काम करता है। टीएसएल कैसे काम करता है, एज एग्जांपल मैंने एक ऑर्डर लगाया, पहले हम ऑर्डर लगाएंगे, उसके बाद हम पोजीशन बुक लेंगे और पोजीशन बुक के साथ हम प्राइस लेंगे कि उस टाइम का प्राइस क्या था। तो सपोज मानो आपका एक्चुअल ऑर्डर सौ रुपये पे बाय हुआ है, पर हमने एक सेकंड बाद उसका प्राइस लिया तो उसमें सौ रुपये दस पैसे आ गया, तो हम सौ रुपये दस पैसे एलटीपी को मान लेंगे। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हो एलटीपी को मान लेंगे, और आपने एक रुपये का टीएसएल लगाया तो हम एक रुपये से मान लेंगे। फेक मैनेजमेंट के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ, वो आप दूसरी वीडियो देख लेना। तो आपका जो टारगेट टीएसएल होगा वो यहाँ पर शो होगा कि भाई इतने प्राइस पे आ गया तो आपकी पोजीशन एग्जिट हो जाएगी, ठीक है जी। अभी अगर बाय साइड हो गए या सेल साइड हो गए जैसे भी, तो ये प्राइस है ना यहाँ पर फिक्स नहीं होगा। सपोज मानो कि आपका प्राइस सौ रुपये पे आपका T S L, L T P था और एक रुपये का टी एस एल लगाया तो 99 पे आपका ऑर्डर लग गया। अब उसका प्राइस 101 होगा ना, वैसे इसका प्राइस सेट हो जाएगा सौ रुपये, उसका प्राइस 102 होगा तो इसका प्राइस सेट हो जाएगा 101। जैसे जैसे प्राइस बढ़ता जाएगा ये अपने आप को ट्रेल करता जाएगा, पर प्राइस रिवर्स होगा, मूव कर लेगा, तो ये तो ट्रेल होके 102 पे बैठा हुआ है, तो जैसे ट्रेल होगा इससे ट्रिगर होगा, टच होगा, कंडीशन ट्रिगर होगी तो आपका जो टीएसएल है एग्जिट हो जाएगा। जैसे आपने इसमें देखा कि हमने 3 बार ऑर्डर को एग्जिट मार दिया, ठीक है जी। अब दोबारा से एक काम करते हैं, मैं आपके सामने एक डेमो और दिखा देता हूँ। पहले बाय डिफॉल्ट हमने क्वांटिटी 2 कर दी थी, इसे 1 कर देते हैं फिर से, और यहाँ से करने से अच्छा मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ जिससे आपको समझ भी आए। तो मैं इस पेज को पहले ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पर हमने सेंटेक्स बनाया था, यहाँ पर देखिए टीएसएल हम कर देते हैं 2 रुपये, आपके सामने 2 रुपये कर दिया, ठीक है जी। और इसे मैं कर देता हूँ सेंटेक्स जनरेट, तो कॉपी करा और दोबारा से मैंने इस सेंटेक्स को इधर डाला और सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं अब आपको दिखा देता हूँ स्क्रीन पे, तो यहाँ पर देखो जीरो पोजीशन है और फेक मैनेजमेंट में जाओगे तो यहाँ पर भी अभी कोई टीएसएल नहीं। अब जो भी ये सारे जो आप देख रहे हो ना एग्जिट हो गए, रनिंग में नहीं चल रहे, सब एग्जिट हो गए, तो इनको डिलीट मार देता हूँ आपके सामने, डिलीट डिलीट एंड डिलीट। अच्छा, पेज रिफ्रेश करने के बाद ही डाटा दिखता है, उससे पहले ही नहीं दिखता। इधर गए, अब हम इस ऑर्डर को लगा देते हैं। इस ऑर्डर को लगाने के लिए हम इस लाइन से जैसे ही टच करेंगे यहाँ पर ऑर्डर लग जाएगा, अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया और ऑर्डर लग गया। अब आप देखोगे मेरा जो टीएसएल सेट हुआ, पेज को रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ, 2 रुपये का टीएसएल डाला था, तो इनने बोला भाई मैंने जो इसको एलटीपी मिला वो मिला पाँच सौ नब्बे रुपये, 2 का टीएसएल घटा के इनने जो टीएसएल लगाया मेरा पाँच सौ अट्ठासी रुपये 2 पैसे पे लगाया। मैं पैसे की बात नहीं कर रहा, अभी राउंड ऑफ नंबर बोल रहा हूँ, पाँच सौ अट्ठासी पे इनने लगाया और प्राइस क्या चल रहा है पाँच सौ नवासी। अब ये पाँच सौ अट्ठासी पे लगाया, जैसे सपोज मानो ये प्राइस बढ़ता है, जैसे सपोज मानो ये पाँच सौ इक्यानवे जाता है, तो ये 2 पॉइंट अपने आप को ट्रेल कर लेगा। अगर देखते हैं पाँच सौ नब्बे और ये हम पेज को रिफ्रेश करते हैं अभी भी पाँच सौ अट्ठासी, तो वेट करते हैं, अगर वो कंडीशन मिल गई तो मैं आपको दिखा दूंगा। अगर पाँच सौ अट्ठासी से प्राइस नीचे गया, जो ये, ये प्राइस दिखा रखा है, तो ये अपने आप को एग्जिट कर देगा। तो पाँच सौ नब्बे चल ही रहा है अभी। अगर इसमें आप पाँच सौ नब्बे चल रहा है ना, इसे पाँच सौ इक्यानवे पे जाना पड़ेगा जब ये अपने आप को ट्रेल करके दिखाएगा। थोड़ा सा मैं आपको राउंड ऑफ आइडिया दे रहा हूँ, आपको खुद देखना पड़ेगा, पहले टेस्टिंग कर लेना एक क्वांटिटी से। यही चीज आप ऑप्शन में भी कर सकते हो, यही चीज आप फ्यूचर में भी कर सकते हो। लाइव दिखाना ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अभी तक मैंने जितना भी आपको दिखाया उसके अकॉर्डिंग इनने प्राइस को, पोजीशन को काट दिया और अभी भी पता नहीं वो ये नीचे नीचे जाएगा ऊपर जाएगा नहीं। तो I hope आप समझ रहे होंगे। मैं बस यही कहूंगा कि आप अपनी साइड से चेक करना, जैसे जैसे इसका प्राइस बढ़ेगा अपने आप को ट्रेल करके यहाँ पर ये प्राइस बढ़ाता रहेगा। प्राइस बढ़ाना का देखना है तो आपको पेज को रिफ्रेश करना होगा इस तरीके से। I hope आपको पता चल गया होगा। Thank you for watching this video and bye.